इस समय देश को एक दिशा देने की जरूरत है जवाहर।
Gandhiji के बारे में बहुत अच्छी अच्छी बातें स्कूल टाइम में पढ़ी थी, पर कुछ फैक्ट है उनके बारे में जो कि विकिपीडिया में बहुत लोग बोल रहे, बात कर रहे उसके बारे में। तो आप कुछ बता सकते हैं कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट जो आपने भी पढ़ी?
जी की जो इमेज बताई है वो रियलिटी में है कि नहीं है, वो आपको क्लियर करते हैं। Gandhiji ऐसे तो बहुत शर्मीले इंसान थे जो स्कूल से छूटने के बाद फटाक से घर पे आते थे कि किससे ज़्यादा बातचीत ना हो, और अपने घर में सबसे यंगेस्ट लड़के Gandhiji थे। और उनकी कुछ कुछ चीज़ें ऐसे हैं जो कि society में रियल फेस मालूम नहीं है। जैसे कि Gandhiji ने एक बार है ना कुरान पढ़ी थी दिल्ली के वाल्मीकि बस्ती के मंदिर में, और वहाँ पे पढ़ते पढ़ते वहाँ पे क्राउड में जैसे कि और आदमी लोग जाते टेम्पल में, मंदिर में सब पढ़ने जो भी है अपना कुछ भी करने के लिए, तो वहाँ पे Gandhiji से जब पूछा गया तो आप कुरान क्यों पढ़ रहे हैं, उसमें से औरत खड़ी हुई, Gandhiji बोलते हैं इसमें क्या बुरी बात है। तो वो औरत बोल रही थी कि अपने रिलीजन के खिलाफ है। उसमें Gandhiji ने रिप्लाई दिया कि उससे मेरे को क्या मतलब, मैं ये सब चीज़ से नहीं मानता। तो औरत बोली कि हम भी आपके ऑर्डर और ये सब चीज़ नहीं मानते। Gandhiji के इसलिए बहुत बहुत चीज़ अच्छी चीज़ें भी और बहुत बहुत बुरी चीज़ें जो कि पूरे society को मालूम नहीं। इसलिए जब भी जो भी कुछ फेस्टिवल हो, किसी के बारे में कुछ भी हो, तो पूरा सतर्क रहे और।
देखो, point of view Mahatma Gandhi ji का ये भी हो सकता है बताना, मीन्स मंदिरों में जाके कुरान पढ़ना, क्योंकि वो equality पे बिलीव करते थे, तो मैं भी वो बताना चाहते हैं कि मैं भेदभाव नहीं करता अलग अलग जाति धर्म में। पर यहाँ पे मेरा एक ये भी सवाल है कि जिस तरह उन्होंने मंदिर में जाके कुरान पढ़े, तो उन्हें मालूम है कि हिंदुओं में सहनशीलता बहुत है, टॉलरेंस है, तो उन्हें मालूम है ज़्यादा कुछ कोई बोलेगा नहीं। पर यही काम अगर उन्हें equality दिखाना है तो वो मस्जिद में भी जाके भगवत गीता पढ़ सकते थे, पर उन्होंने ऐसा नहीं किया, क्योंकि वो ये भी जानते हैं कि मुस्लिम्स इतने टॉलरेबल टॉलरेंस नहीं है। उन्हें मालूम है कि अगर वहाँ जाके मैंने कुरान पढ़ा तो कुछ हो सकता है इंसिडेंट। तो यही है कि पॉइंट, अगर आप equality promote करना चाहते हो तो दोनों साइड जाके करो, एक जगह जाके मत करो जहाँ लोग सहन करें जुल्म या कुछ भी अधर्म। बस मेरा यही कहना है।